मुझे बता देखूंगा कैसे कर सकते हैं मैंने पीछे आपको सिखाया तुए बार एक बार आप पुछ एटन कमांड देदो पूछ सकते हैं तो बिदो मिनिट में बहुत सकते हैं मुझे अरे यार तुम पांच अगाना चाहते हैं यार लाख होगी तो सोचा कुंसे खंब। तो 5000 की ही बात करेंगे उसने बोला एक लाख तो एक लाख की ही बात करेंگे आपको क्या बोलना है अगली लाइन में कि आपको कुछ भी चेंज करने की जुरद नहीं है जो आप कर रहे हो ना वही चीज करना है और ये line हम क्यूंब बहुत जरूरेंगे ये line इसलिए बहुत जरूरेंगे, क्योंकि लोग चेंज को लेंगे बहुत दाद resistive होते हैं, किसी को भी change नहीं पसंद। कुछ भी बदलना नहीं पसंद। हम क्या बोलेंगे? आपको कुछ भी बदलने की जरुरत नहीं है, हमें को एक रुपया भी नहीं मिलता कोई डिरेक्टर हमें पैसा नहीं देता वहीं काम करना है कुछ भी बदलने की जुरत नहीं है हमारी जो कंपनी है जिस ब्राइंड के साथ मैं connected हो अब यह पिछ याद रखो यह पिछ बहुत जरूरी है ध्यान से सुनना लिख ले ना कहीं किताबों में सीखते हैं कि बिजनस को कैसे किया जाते हैं बिजनस अबिजनस अबिनिस्ट्रेशन तो similarly यह जो ब्रैंड यह प्राक्टिकली सिखाता है एक बिजनस को बिलकुल से इस्टाबलिश कैसे किया जाए तो आपका काम क्या होता है कि आपको वह सारी चीज़े सीखन कि देखो पर शब्दों फोड़ा है व角 करनायाया अपको उसको पहले पॉइंट पे अच्छा प्रेजेंटेशन वीडियो देखें अगर वो प्रेजेंटेशन वीडियो देखेंगा तो अपने आप उसका दिमाग क्लियर हो जाएगा कि भाई ये बिजनस तो बढ़िया है तो पहले पॉइंट में क्या करना है सामने वाले को ये पिछ बोलनी है और सटीकली यही तो करती ह नेटवक मायटिण कंपनीज भी आही करती है बिल्कुल बेशिक लिवल से एक न्यू परयोर को नू परयोर जिसको नहीं पता विजनस के बारे मैं उसको सिखाती है कि किस तरीके से वुवह अपने बिजनस को स्क्राश्, लेवल से एक स्टाबलिश्ट लेवल्ट दक लेके जो भी आप जहां भी इंवाइट करना चाहो इनवाइट दें अप क्या कर सकते हो इस पिछ को बोलने में हो सकता आपको कन्फ्यूजन हो आपको समझना है कैसे करना है तो आप रोल प्ले करो ना आप अपने टीम के साथ बैड़ जाओ आप अपने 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 क्रॉस आप बता रहा हूं यू विल प्ले देगें वेरी बिग गें आपको यह क्लियर हो गए योगी स्ट्राटेजी आगे बढ़ते हैं मजह तो आ रहा होगा ठीक है अब नाइंथ स्ट्राटेजी पर आ अभी हम चालीस स्ट्राटेजी से नाइंथ पर आये हैं अभी बहुत कुछ जानना वाखी है राइट यहां से टिके रहना नोर रिपीट टेलेकास्ट बहुत quality content है बहुत जबर्दस content है कोई रिपीट टेलेकास्ट नहीं होगा कितना भी बोल ले कोई इनसान कितनी भी मजबूरी आ जाये वह चीज़ रिपीट नहीं हो पाएगी तो टिक के बैठना और 10 तब तक ना रुखे जब तक मेरी जुबान चल रही है और राइट लॉफ कंपंसेशन लॉफ कंपंसेशन मतलब क्या होता है वोट यू गिव यू गेट बाग जो आप दोगे वही आएगा हम प्रेजंटेशन सीख रहे हैं प्रेजंटेशन के अंदर एक बात याद रख जितना आप गरीब शो करोगे अपने आपको जितना आप नीडी शो करोगे अपने आपको सामने वाला इंसान उतना दूर भागने वाला है आपसे आपका मजाक भी बनाएगा आपकी बात भी नहीं सुनेगा कोई आपसे बात करना भी नहीं चाहेगा तो आपको क्या करना ह मैं कहता हूँ अगर जॉब भी करनी पड़ जाती है न तो कर लो भाई कोई बात नहीं लेकिन आपको पीछे नहीं पड़ना लोगों के बेचने के पीछे मत पड़ना आपको रिलेशन्शिप बिल्ड करना है अगर आपको बहुत ही जादा नीड है तो आप पार्ट टाइम मे कर लोगे चाए वह एक लगहा हो सेल्स ना बातो बातो में आपको कि अबिछे आथा लिया क्या वाल विख्यू मैं आपको आपको दलील के अंदर मैंने किया बहुत अच्छा एक फ्रेंट बना आपना मयंग शर्मा नाम है उनका नाम भी बताता हूं हो सकता है वो कभी वेबिनार देखें वो दलीला के अंदर management के उपर काम दलीला है बहुत बड़ा आपको बता है ये गुड़गाओं में एंटर करते ही management level पे वो काम करते हैं सीनियर मैनेजर है तो मुझे एक event करवाना था वहाँ ठीक है मुझे जब event करवाना था मैं वहाँ पे गया मैंने बहुत सारे hotels में उस टाइम पर चेक कर रहा था तो मैं जो वहाँ पर गया मैंने उनके साथ बस ऐसे ही बैठ गए हम उन्होंने पूरा कि आपको मैं पूरा वह बताता हूं क्या बोलते हैं उसको खर्चे वर्चे बताता हूं कि जितना आपका लगेगा जो भी चीज़ें तो उन्होंने बोला कि चलिए बैठते हैं यहां पर कॉफ्लफी के पास अब तब तक उनके शकल पर ऐसा था कि शाम हो जाती है तो कोई और तो उनका मुह बना हुआ था मैंने ऐसे बातों बातों में उंचे पूछ लिया कि इतने टाइम से काम कर रहे हैं आपे-पर-शूरू किया पिर उन्हें ने थुदब बोलना शूरू रहे हैं तब तक हम दोने के बीच में बिल्कुल साइलेंस था वह कुछ नहीं बोल र लोग यहां पर थैंकलेस है तो फिर ऐसे बात शुरू हुई कि मेरा इंटरस्ट जो है वो मेरा एरक्राफ्ट के अंदर इंटरस्ट है और हमारी बात लगबग एक से डेड़ घंटे चली गई बिना बात कि वो बोलते गए मैं सुनता गया वो बोलते गए मैं सुनता गया हमने एक बॉन्ट शेर किया हमारी एक दोस्ती हुई उसके बात पता है पर प्लेट मेरे को पांच हजार रुपे बढ़ रहे थे वहां पर दलीला के अंदर वो कॉस्ट रिड्यूस होके दो हजार रुपे पर खर्चना था अगर सौ लोगों का इवेंट होता तो पांच लाख र कांच यह सब्सक्राइब कर तो इस क्या गरना हैं बिल्ट रिलेशनशिप पीपल गूर बिल्ट यॉर बिज्नस के वुला वहने यूडों बिट बिल्ट वे बिल्ट विल्ट यॉर बिजनस आपको लोग बनाने हैं डोट भी ए टिपिकल सेल्समें चीज़े अपने आप बे परिशान हो जाएगा मेरी टीम के अंदर अकाश पांडे की जॉइनिंग कैसे करवाई थी मैंने पता है अकाश पांडे आज वन ओफ बहुत क्लोज है मेरे से बहुत सारी चीज़े समालते हैं हमारी कंपनी के अंदर तो वह उनकी जॉइनिंग जब मनलब आंक से कितना चार सा लोगों तक पहुचो कि उसको सामने वालों को हो जाए कि बता दे या काम शुरू करना है क्यूरियस कर दो अंदर से ठीक है help them out genuinely with their problems be a good leader leader क्या होता है leader मतलब क्या leader मतलब वो नहीं कि भाई सरफ अपना काम निकलवाने के पीछे पढ़ा रहे हैं ठीक है लोग ऐसे ही है आज के टाइम पर सिरफ अपना काम निकलता है ठीक है अपना काम निकलता है उसके बाद तू कौन अपने को क्या करना है अपने को वापिस लॉटा के देगी इसके बाद अगर आपने trust develop कर लिए आपने market के अंदर ये तो आप देख भी चुके है दसवा हमारा है trust is the highest reason for any sale to happen अगर आपका trust है आपके market के अंदर तो easily आपको trust signal ना identify करना है कि आपका customer आपके उपर trust करता है ये नहीं करता पहला तरीका अगर आप value add करोगे सामने वाले की life में वो आपके trust करना शुरू कर देगा पहला तरीका हो गया दूसरा तरीका अगर आप testimonials निकलवा लो उन लोगों से जिन लोगों ने आपके personal mentorship को लिया है या फिर जिन लोगों ने आपकी वज़े से पैसा कमाया है या फिर जिन लोगों ने जोıyı आपकी तारीफ करना चाते है ठीक है उनकी testimonials निकल लो उनके charts निकल लो ठीक है और उसको आप अपने whatsapp पर स्टोरी लगा सकती हो उसको instagram पर स्टोरी लगा सकते हो साथ के साथ क्या कर सकते हो, Instagram के highlight बना सकते हो, कि my mentee's result, my students' result, my teammates' result, इससे भी trust बनेगा, अपने आप trust बनेगा, आप सीधा बोल सकते हो, कि go check my highlight, मेरे highlight को check कर लो, जैसे वो highlight को go through करेगा, उसका trust अपने आप बन जाएगा, सकता हूं, जब भी मैं demotivate होता हूं, अपने highlight को जाके एक बार check out करता हूं, और अंदर से अपने आप pump आ जाता है, कि भाई आशुतोष तुने पीछे बहुत कुछ किया हुआ है, जबरदस्त काम किया हुआ है, तो यू can do anything, ठेक है, तो आपको बता रहा हूं, यह highlights बनाओ, ठीक है, establish trust in your market जैसे आप establish कर लोगे trust, तो काम अपने आप हो जाएगा, लोगों की दिक्कत यही है, वही वाली फोटो आ गई न, गंजे को कंगी बेचूँगा, गंजे को कंगी नहीं बेचते, गलती मत करो, गंजे को कंगी बेच दोगे, 10 रुपे की कंगी आपको 10 रुपे, 20 रुपे का फायदा हो जागा, गंजे को प्यार से बात करके, trust develop करो, और गंजे को बाल उगाने का टेक्नीक बताओ, या बाल उगाने की तेल बेच दो, ठीक है, या तेल बेच दो, या फिर operation, जो भी होता है, बाल उगाने की जो टेक्नीक्स होती है, उस 11 strategy हमारी communication, communication बहुत important है, communication बहुत important है, verbal, vocal और visual, जो आप बोल रहे हो, जैसे आप बोल रहे हो, और बोलते वे जैसा आप दिख रहे हो, ये तीनों चीज़े बहुत matter करती है, जब भी आप sales करना चाहते हो, तो ठीक है, तो जब आप one-on-one है, किसी के सामने है, तो verbal जो है, ज इसी पी तरह कि आप शब्द यूज़ करते हैं, जो आपके words है, जो आपकी speech है, तो सिरफ 7% काम आती है, ठीक है, लेकिन जो आपकी vocal है, vocal मतला tone कैसा है आपका, pitch कैसी है, आपकी speed कैसा है, आप धीरे बोलते हैं, आराम से बोलते हैं, normal बोलते हैं, बहुत speed में बोलते हैं, आपकी voice की quality कैसी है, आपकी आवाज कैसी है, चुबती तो नहीं है कानों को, ठीक है, आपके emotions कैसे हैं, आप बोलते हैं, जो आपकी आपकी आवाज है, और जो आप दिखते हो na, visual, वो 55% matter करता है, भाई, जैसी आपकी body language है, जैसे आपका posture है, जैसे आपके facial expressions है, जैसे के एपिरेंस है जो आप आई कॉंटाक्ट कर आई कॉंटाक्ट मतलब घूर रहे हो सामने वाले को दर जाएगा तो घूरना भी नहीं है लेकिन आपको यह बहुत मैंटर करती है 55 परसेंट मैंटर गरेगी आपकी सेल्स को क्लोज करने में अब लोगों के दिमाग में आ सकता है कॉए सर क्ल ओवर काल किया होगा सामने मुझे देख तो रहा नहीं लेकिन फील तो कर रहे है इना हणि बात ही नहीं करने आपको धिछ३मनी होगई है तो बतादी चलो और बताओ क्या हल यह क्या है स्माइल आपने किया और नॉर्मल ही आपने बात करने शुरू करी एक तम कैजवल डोस्त की तरह है ठीक है वोकल वहाँ पे 84% काम करेगा आपका और वर्बल आपका 16% काम करेगा जो आप बोलोगे वो सिरफ 16% लेकिन जैसे आप बोलोगे व जबां लडखडाती है तो अपने जबान के उपर काम करें अपनी जबान को प्रैक्टिस पे लगाएं रॉल प्ले करें अपने अप्लाइं के साथ प्रेजेंटेशन की तयारी करें कि सर मेरे साथ बात करने की प्राक्टिस करा दो मुझे मेरे को बात करने में डर लगता है मुझसे प्राक्टिस करनी है मुझे आद से ठीक है अपने क्रॉस लाइन के साथ करें अपने अपने भाई के साथ करें बहन के साथ करें पापा के साथ करें मनी के साथ करें चाचा को पकड़ो किसी को भी पकड़ो उनके साथ प्रक्टिस करो और आपको दुनिया का सबसे बहतरीं कंपनी सबसे बहतरीं प्रोडक्ट सब कुछ मिल सकता है लेकिन अगर आपके बात करने के अगर आपके चीज के उपर मेहनत कर रहा है कि भाई कहीं से वो अच्छा पैसा कमाले कहीं से उसके अंदर अमीरी आ जाए राइट आप वही दे रहे हो जो उसको चाहिए पर फिर भी वो आपसे नहीं ले रहा है क्या रीजन है रीजन यह कि आप कॉम्विनिकेट नहीं कर पा रहे हो आपक तरीके से सेल्स कर पाओगे अब आ जाते हैं बारवर तरीके पर ओहों यह जवर्दस तरीका है वाई लेट दवीडियो ऊन यूट्यूब फ़र अस फ़र लॉंग रन सराजी टेक कह रहे हैं नहीं कर सकते हैं नो रिपीट टेलिकास्ट टिक्क्ये देखो नो रिपीट टेलिकास्ट आइट मेक इट देर आइडिया होता क्या है सामने वाला इंसान कई बार हमें मना इसलिए करता है हम उसको बोलते हैं कि भाई तु जिंदगी में ज्यादा पैसे नहीं कमाना चाहता तू जिंदगी में 40,000 रुपे कमा रहे है तुरको लगता है कि जिंदगी में इतने से काम चल जाएगा अब जस्ट विकर क्योंकि वो उनका आइडिया निया वो आपका आइडिया है आपने ये बात बोली अगर आप इसी चीज को टेबल को गुमा दो और यही बात उसके मुह से निकलवा दो तो मा काम अराम से चल जाएगा एजली वो बंदा कनवर्ट जाएगा समझ रहे हो बात को अगर यही ब आपको एक नया सेकेंड सोर्स ओफ इंकम देखना चाहिए अगर यह बाते आप ना बोलो सामने वाले से बुलवा दो तो कैसा रहेगा जबरदस्त तो आपको कुछ सवाल पूछने हैं अगर वो सवाल आपने पूछा तो सामने वाला बही बात बोलेगा जो आप उससे बु बोलेगा हम उजह पता है या बोलेगा ना मुझे नहीं पता अगर वो बोलता है हां मुझे पता है तो आप पूछो कि हां क्या क्या रीजन से बताई और अगर उसने यह बोला कि नहीं मुझे नहीं पता पहला क्या हो सकता है हां मुझे पता है फिर आपने उससे पूछ लि और या फिर वो बोल सकता है कि नहीं मुझे नहीं पता तो वो डिरेक्टली बोल सकता है आपको कि आप बता दो तो आप वहाँ पर बताओ दो तीन रीजन कि students इसलिए करते हैं क्योंकि वो family को financially support करना चाहते हैं कुछ time के वाद ऐसा होता है कि life में घरवालों से पैसा लेना अ लोगों की जॉब लगी हटी लगी हटी तो इस वज़े से लोग परिशान होगे 95 करते हैं इसलिए second source of income develop करना चाहते हैं इसलिए जोब वाले लोग करते हैं बिजनस वाले लोग इसलिए करते हैं क्योंकि उनका बहुत सारा पूझी बहुत सारा पैसा एक जगह पर फसा हैं आप अगर हमारे बिजनस को करोगे तो आपका रीजन क्या रहेगा क्या पुछा आपने कि अगर आप हमारे बिजनस को करोगे तो आपका रीजन क्या रहेगा तो सामने वाला इंसान या तो अपना रीजन पुट करेगा कि हां मैं अगर करूगा तो मेरा ये रीजन ये ह होने वाला है या फिर अगर वो बोले कि मैं यार मुझे तो नहीं समझा रहा है क्यों करूँगा तो आप ना उसको कोई option कुछ दे दो यही दो तीन options दे दो कि इने में से कोई भी option आप चूज कर लो अगर मान लो आपको एक option चूज करना ही पड़े तो आप कौन सा option चूज करोगे तो सामने वाला यह चूज करेगा कि यार मैं इसलिए करना चाहता हूं कि मैं भी अपनी ली हवा में सांस ले रहे हैं बर जब आप ध्यान दिलाओगे कि देखो आपके फेफडे के अंदर कितना जादा जहर जा रहा है कितना दुआ जा रहा है तो इंसान के अंदर वह डर पैदा होना शुरू होता है लोगों के आसपास ही सब कुछ जहरी लाए पर जब आप बत को उसके प्रॉब्लम को उसकी आंखों के सामने बढ़ा करना है और उसको उसका नुक्सान दिखाना है शो दर लॉस राइट यहां पर देख सकते हैं आप शो दर लॉस जबाने का पूछा कि वाइड यू चूज डिस ऑप्शन आपने यही वाला ऑप्शन क्यों चूज किया स अगर आपका इंटेंशन यह है कि मैं तो बस बेबगू बनाऊंगा इसको फिर तो देखो आप थोड़े टाइम पैसा कमाल होगे जिन्दगी में बहुत जख मार होगे आप पर बाद में लेकिन आपका जैन्यून इंटेंशन है कि मैं इसकी हेल्प कर सकता हूँ मैं इसकी ह पूछने से क्या होगा सामने वाला और थोड़ा इंट्रस्टेट हो जागा और थोड़ा इंट्रस्टेट हो जाएगा ठीक है तो वाइज इस मुच इंपॉर्टन फो यू इसके बाद पूछ सकते हो आपके पास इस चीज़ को अचीव करने के लिए और क्या-क्या ऑप्श से इसको अचीव करने के लिए या तो वो दो तिन उप्शन्स देगा और आपको भी बताओंगे ये सारे के सारे उप्शन्स बेग है मतलब हवा में बाते कर रहे है ठीक है तो उसको रियलाइज कराना है करा भी सकते हो और नहीं तो वहाँ पे आप बोल सकते हो कि कैसा रहे आप उसी के मुझ से निकलवाओगे की क्या चाहिए उसको और उसके बाद उसको बोलो की कैसा रहेगा अगर तेरे इस problem का solution मैं दे दूँ तो कैसा रहेगा तेरे लिए अपने अपलाइन से बात करो अपने बात करा दो उन से पांच जादु ही सवाल है जिससे सामने वाले क टाइप मी मी टाइप करो चाट बॉक्स के अंदर और जितने लोग नए आए हुए है सब्स्राइब कर ले चानल को लाइक कर दें बहुत अच्छा लगेगा मुझे यह वाली स्ट्राइजी बड़ी जबरतसता है यार लेकिन इस्ट्राइजी पर हम आगे बढ़ेंगे थोड़ा सा चाटिंग हो जाए बता दो कितने लोगों को मज़ा आ रहा है और अगे बढ़ते हैं मेग दम फील देलाउस विद्ट्रॉपर मैथेवार्टिक्स अगर आपको सामने वाले को प्रॉपरली फील करवाना है तो उसको मैट्स के अंदर सोच के बताओ उसका मैट्स क्याकुलेट करके बताओ कैसे उसको आपको पूरा ना गेम बताना अपनी अपनी कमपनी के इसाफ से देख लो 11,000 हो सकता है 5000 रोप सकता है तीस रगा हो सकता है 25 रोपे और मैंने ये चीज़े बहुत बार करी है एक बाह बता हो तुम्हारे पेरेंट्स ने तुम्हारी पढ़ाई के उपर अभी तक कितना पैसा लगा दिया, लगबग 10 लाख रुपे, ठीक है, एकदम नॉर्मली बात करते हुए, एकदम बॉंड क्रियेट करने के बाद यह सारी बाते करें, या वेबिनार के अंदर करें, कि हमारे पेरें लगबग 1.5%, अगर महिने का 1.5% हो रहा है, तो हमें सालाना कितना परसेंट मिल गया, 1.5% हुआ वैसे, 10 लाख रुपे का 10 लाख रुपे और 10 लाख रुपे और 10 लाख रुपे एक परसेंट, ठीक है, हाँ, 15,000 रुपे जो है, 1.5% महिने का आ गया, अब 15,000 रुपे ने कितना परसेंट कमाया, 12 multiplied by 1.5 is equal to 18%, तो अगर 18% ही कमा रहे हैं हम लोग, इतना पैसा तो अगर mutual fund में लगा देते हैं हमारे घरवाले, तो वहां से भी 15,18%, 20% का return आ जाता है, समझे लो, इतना अगर एक finance वाला बंदा होता है, जैसे द्वार का मोड पे और बहुत सारे अलग-अलग वो local finance वाले बंदे होते हैं, वो क्या करते हैं, वो 5% का monthly interest देते हैं, ठीक है, अगर आपको आपकी job पे डेड़ा परसेंट का return मिल रहा है, तो इससे अच्छा तो घरवाले 10 लाग रोपे किसी financial को देते हैं, वही महीने का 5% का return देते हैं, maths के अंदर calculate करके ब करता सकते हैं, mathematics के अंदर, तुमारे घर में जो समान आएगा, कितने का आता होगा, मतलब हर किसी की घर में, हमारे घर में, 1200 से लेके 1500 का महीने का समान आजाता है, चाहे वो toothpaste हो, shampoo हो, ठीक है, जो भी चीज़े होती है, मतलब face wash हो, बहुत सारी चीज़े होती है, मैं तो लात काया, 18,000 में properly chemical वाला समान मिला, और इतने के अंदर, जो भी आपकी company products देती है, इतने के अंदर तुम्हें एकदम natural products मिल रहे है, ठीक है, तुमने इतना तो बचा लिया, ठीक है, उसके बाद जो ये chemical को use करने के बाद, जो तुम्हें doctor के पास treatment में लगाना पड़ेगा, मा जो खर्चा होगा, वो भी तुम्हारा बच गया, और उसके बाद जो तुमने business शुरू कर लिया, और उस business से जो अगले एक साल के अंदर तुमने तीन लाख रुबे कमा लिया, वो अलग, maths के अंदर उसको calculate करा, उसको बिलकुल feel करा दू, कि अगर मैंने, अच्छा एक ची कभी confidence कैसे build करतें, यह सिखाया गया, कभी personality development कैसे हो दिया, यह सिखाया गया, ठीक है, कभी public speaking के उपर बात हुई तुम्हारी, ठीक है, कभी ameer कैसे बनना इसके उपर बात हुई, हमने इतना पैसा लगाया, business के उपर किसी ने बताया, business पढ़ाया जाता था, बिलकुल कैसा लगाना है, उस value को गिरा दो ना, वो जो दिख रहा है, उसको दिख रहा है, पुचास हजार रुपे, बीस हजार रुपे, उसको आप दिखाओ ना, कि तुने इतना कहां खर्चा हुआ है, maths के अंदर calculate कराओ, last point को देखो, the cost of not buying is higher than buying the product, अगर तु नहीं खरीदता, तो तू जादा नुकसान में रहेगा, मेरे भावी, उसको यो feel होना चाहिए, mathematics के अंदर, गानी तुमे फिल होना चाहिए, कि अगर तू मेरे से नहीं खरीदता है, तो तू जादा नुकसान में रहने वाले है, अगर खरीद लेगा, तो तेरा फायदा है, और गानी तूमे काफी टाइम से इस कॉंटेंट को प्रेपेर किया है अभी 14th पॉइंट स्टोरी टेलिंग स्टोरी टेलिंग मतलब आप अगर कहानी बताने में काम्याब नहीं होए तो आप एक प्रॉड़क्ट बेचने में भी काम्याब नहीं हो पाओगे मेरे यूट्यूब चानल के उपर स्टोरी टेलिंग बाई आशुदो श्प्रतिहस टाइप करना आप कभी भी टाइप कर लेना आपको वीडियो दिखेंगी स्टोरी टेलिंग की पावर समझ जाओगे कभी भी वीडियो देख लेना अगर मन करें रात के दो बज़े अगर वै स्टोरी इसके एंदेर इन्म वाल हो थे यह लोगों को आदत है जो भी मिलते आते हैं कोई सीख देनी होती तो कहानी सुनाते थे तुझे पता है फलाने के लड़के ने यह किया तुझे पता है कहानिया सुनने की आदत है जब हम बड़े भी होते हैं तो हमें कहानियों में जादा मज़ा आता है तुझे पता है उसमें क्या किया तुझे पता है तुझे पता है इसने क्या किया तुझे पता है उस टाइम पर कैसा हुआ था स्टोरी के अंदर हमें मज़ा आता है जब मुझे इस बिजनस दूसरा स्टेप है जब मुझे इस बिजनस के बारे में पता लगा तो मेरा पहला इंप्रेशन इस बिजनस के बारे में कैसा था मेरे दिमाग में पहला इंप्रेशन क्या था मैं अपना इंप्रेशन के बारे में क्या था फिर जब मैंने इस business को समझा ठीक है तो मेरा impression क्या हुआ और इस business में आने के बाद मैंने क्या achievements करी ठीक है इसके आधा बता सकते हो currently आप कितना पैसा कमा चुके हो अगर नहीं कमा है तो इसके उपर बात भी नहीं करने आपका गोल क्या है आपका इस बिजनस को लेगे यह पांच चीज़े अगर आपने अपनी स्टोरी के अंदर बना ली आप emotionally सामने वाले को connect कर जाओगे मेरा आप मेरी story थी जब भी prospect से मिलता था प्रसीदा बताता था कि भाई जब मैंने इस business को सबसे पहले call center के अंदर job करता था मैंने 6000 की नौकली से शुरुबात करी थी इस तरह का भी कोई business है इस business के बारे में मेरे को पता तो था मेरे घर पर ये products भी यूज होते थे पर मैंने कभी इस business के बारे में मतलब इतनी जादा नफरत हो चुकी थी मेरे को अपने अंदर ही ठीक है क्योंकि चार लग कमा रहे थे मैं को लगा कि शायद मुझे इस business पर समझना चीए अब उस टाइम पर और feeling के साथ अच्छे तरीके से मैं पूरी पिछ बनाके रट लिया था मैंने अब तो वह दिमाग से निकल गया मेरे तो फिर मैंने एक किताब बड़ी रिच डाट वो डाट रिच डाट वो डाट के अंदर जो रॉबर्ट टी की उसा कि उन्हों ने लिखा हुआ है कि ये business जो है ये दुनिया में अगर आपके पास पैसा नहीं है अगर आपके पास कोई source नहीं है अगर आपके पास connections नहीं है अगर आप बिल्कुल zero से शुरू बना रहा हूं फिर मेरे आगे की क्या प्लांस है इस तरीके से आप अपनी एक स्टोरी बनाओगे न और इसके अंदर एक लाइन आड़ कर दो कि भाई जब मेरे को पहली बार पता लगा था ना तो लगा तक क्या है यह यह इस से रहेंगी क्या लाख रुपे ठीक है जब आ कि बढ़ा सकते हो आप कैसे बढ़ा सकते हो वाई अपनी टीम में अगर आपको कोई बहुत बड़िया काम निकलवाना किसी बंदे से यह किसी बंदे को नहीं कर रहा है आपको पता इसके अंदर पोटेंशल है और आपको उसकी प्रोड़क्टिभिटी को इंक्रीज करनी है तो आप कैसे करोगे सामने वाले को दो बार तारीफ कर लो उसको बोलो कि भाई तुम बहुत बढ़ी गाम कर रहे हो तुम जब से आयो ना तुम जबर्दस लेवल पर कर रहे हो दो बार तारीफ करी उस बंदे की ठीक है अलग-अलग चीजों पर अब दो कि इस महीने ना इसका बिजनस बहुत जबर्दस तरीके से भाग रहा है आर पता नहीं कैसे भाग रहा है आपने क्या बोला? दो बार उसकी तारीफ करी मूँपे और तीसरी बार मैं ऐसा बोल दिया बातो बातों में कि इस महीने इसका बिजनस किसी तीसरी बंदे की बारे में बोलो ठीक है इसका बिजनस बड़ी तेजी से भाग रहा है और पता नहीं कैसे सामने वाले को स्टोरी टेलिंग वहाँ पे वह अपने आप बोलेगा कि अच्छा अभी तो मेरी तारीफ हो रही इसका बिजनस भाग रहा है अब दिखाता हूं मैं क्या चीज हूं बास काम हो गया अगर अपनी टीम की प्रोड़क्टिविटी बढ़ानी है स्टोरी टेलिंग रिजल्ट दिया जितने लोगों को बिजनस में फायदा मिला है उनकी सकसे स्टोरी बताईए लोगों को विजुलाइज कराईए कि आने वाले टाइम में क्या फायदा होने वाले जैसे मैं अगर किसी इनसान के साथ मुझे अपने टीम के अंदर लेके आना है या फिर पहला इंस्टाग्राम के उपर कुछ वीडियोस दूँगा मैं पिछले ट्रिप्स की उन ट्रिप्स की वीडियोस को जो आप डालोगे और नीचे बस यतना लिखना है कि want to achieve our next trip for free just dm तो आपके contact में जितने भी लोग है 70-80% लोग अपने आप आपको पूछेंगे और यह पूरा ठीक है एंड लास्ट चीज इंक्रिवड इमोशन इनके उपर काम करना है बाई एक एक स्ट्राटीजी जो मैं बता रहा हूँ ना हर एक स्ट्राटीजी को आपको थोड़ा सीरियसली लेना है आप बहुत बढ़िया बिजनस करने वाले मुझे ऐसा लगता है आपको मज़ा नहीं करते चाहिए वो किसी भी पोजीशन पे हो किसी भी लेवल पे हो वो एक आई-एस ओफीसर हो चाहिए वो एक वाच्मैन हो ठीक है आपको लोगों की रिस्पेक्ट करनी है इजजत से बात करनी है वो भी एक इंसान है यहाँ पे इंसान ना धरती पे आने के बाद उसक का ओधा डिसाइड किया जाता है कि वो किस लेवल पे है उपर वाला तो सबको इंसान बना की भेजता है तो आपको इंसान भर की इजजत करनी है हर एक इंसान के अंदर भगवान का बास होता है आपको इह बात पता है ठीक है तो आपको इंसानों के इजजत करनी है इजजत बुराई करने वाली बात अगर हो रही हो तो उसके अंदर अपने आपको involve नहीं करना नहीं तो ये बात ना घूम फिर के कभी ना कभी उस तक जब पहुचेगी तो आपके बारे में बहुत गलत image सामने वाले के दिमाग में जाती है और ये अपने आदत में बिठालो क्योंकि ये आदते जो होती है वो character define करती है और जो आपका आज character होगा वो ये आपका कल character होने वाला तो ये character से निकाल दो ठीक है आपको कभी भी racial या ethnic jokes, religion के उपर कोई joke, caste के उपर कोई joke, कभी भी गलती से भी crack नहीं करना है, कभी भी नहीं करना है क्योंकि आप एक बहुत बढ़िया बिजनस के अंदर हो जहां पे आप मनलब आपको ना religion, caste इन चीजों के अंदर कभी भी नहीं बांध रहा है आप जिसको follow करते हो, आप करो ठीक है, आप उस topic के उपर बात ही मत करो आपका परिवार पूरा हिंदुस्तान होना चीए हर एक इंसान होना चीए आपका परिवार तो आपको सबके साथ एकड़म न्यूटरल रहके रहना है गलती से भी कोई political agenda के अंतर मत भूसो, कभी कोई impatient मत हो आप जिसको follow करते हो, बिलकुल इजजत से करो दूसरी बारी भी कमाल होगे पर जब बदनामी होगी तो इतनी बदनामी हो जाएगी कि तुम सोच भी नहीं सकते है इतनी बदनामी हो जाएगी तो मैं लगेगा कि एक काइम आएगा लोग सब भूल जाएगे पर लोग भूलते हैं नहीं है एक बार जब इजद्दार ठीक है नॉर्मल हेयर स्टाइल होना चाहिए आपका फंकी जादा ना हो बियर्ड अगर रखनी है बहुत जादा नहीं होनी चाहिए ठीक है अगर नहीं रखनी बिल्कुल क्लीन रखसते हो अगर है भी तो प्रॉपर्ली शेव मतलब प्रॉपर्ली जो सेट करवा सेट करवाने नेल्स बड़े बड़े नहीं होने चीए इतने बड़े बड़े हो उसके अंदर घंदगी फसी पड़ी है ठीक है आप किसी को बता रहे हो भाई भाई तू एक लाख रुपे कमाएगा बिल्कुल कमाएगा वह आपकी उंगलियां देख रहा है घंदगी फसी बड़े साल है एक लाख रुपे कमाने की बात रहे है ठीक है तो नेल्स पे धहान दो बेल्ट शूस पे धहान दो दोनों सेम कलर के होने चीए फॉर्मल बिजनस वेर अगर अगर जब तक ना आपका नाम नहीं बन जाता तब तक फॉर्मल पहने नाम बनीगा तो टीशर्ट में भी जाओगे सामने वाला इज्जत करेगा बता रहा हूँ मैं ठीक है लेकिन जब तक नाम नहीं बनता है तब तक तो फॉर्मल कोशिश करो कि फॉर्मल पर ट्रस्ट आता है लोगों को ठीक है शर्ट टक डिन होनी चाहिए राउंड टीशर्ट बहन के कभी बिजनस करने मत जओ शूज थोड़े से पॉलिश रखने ऐ ऐसा ना हो कि सॉक्स आपके फटे हूँ ठीक है पॉलिश हुए जैसे टंग पे टंग चड़ाई सामने से आपके शॉक्स दिख रहे है ठीक है और फटे हुए छेद दिख रहे हूं उसके अंदर से और आप कह रहे हैं सर बिलक डेली आपकी पोस्टिंग होने चीए Instagram ले उपर डेली WhatsApp पे status marketing करनी है डेली आपको closing करनी है डेली आपको follow-up करना है punctuality बहुत ज़ाधा रखनी है जैसे आज 8 बजे webinar होना है दुनिया के किसी भी कोने में होगा तो आठ बजे मेरे को आना है वेबिनार करने के लिए ठीक है और मैं 759 पर ऑनलाइन था राइट पंक्च्वालिटी होनी चीए डेली आपको अपने नॉलेज को अप्ग्रेड करना है आप सबको मैं दिल से कंग्राचुलेट करना चाहता कि आप अल्रेडी 90 परसेंट लोगों से बेटर हो पता है आपको इस वेबिनार के लिए 15,000 से जाधा लोगों ने रेजिस्टर किया है इन टोटल 15,000 से जाधा लोगों ने रेजिस्टर किया है बट अभी लाइव साड़े 6,000 लोग हमें देख रहे हैं और आपके लिए एक तीस परसेंट तुम बोलो ठीक है क्या ऐसा करोगे जिससे 80% टाइम कस्टमर बोलेगा ये मैं अगले अगला जो हमारा यूनिट होने वाला है ठीक है उसके अंदर डिसकस करेंगे need identification में कि मैं क्या ऐसे सवाल पूछू जिससे सामने वाला बोलता चला जाए बोलता चला जा कर पाएगा अगर जाधा बोलोगे conversation के अंदर आप close कर रहे है ठीक है उस टाइम पर आपने जाधा बोला प्रॉस्पेक्ट ने कम बोला तो कभी भी डील डन नहीं होगी अगर प्रॉस्पेक्ट ने जाधा बोला आपने कम बोला तो 100% डील डन हो ही जाएगी तो बहुत लो करu जो सामने वाले की बात को सुनो गंभीरता से सुनो गहराई से सुनो notice करो इसके body language को उसके voice tone को उसके voice modulation को उसकी अवाज में कया है उचीज नोटी साम्झे करो इसके tension को पकड़ो उसके excitement को पकड़ो उसके डर को पकड़ो और पकड़ने के बाद आप उसी तरीके से अपनी बात को आगे conversation rolling जिसको बोलता है वो वही करो जो सामने वाला सुनना चाहता है बात समझ रहे हो आगे बढ़ते हैं परे तो principle आपने समझ दिया make it about yourself make it about them I'm sorry make it about them not about you or your company हर किसी के दिमाग में एक film चल रही होती है उस film का hero वो खुद होता है जैसे अभी भी वेबिनार चल रहा है हम सदुके दिमाग में picture चल रहा होते है उस picture के hero हम होते है हमारेले यहां सब मतलब सबसे ज़्यादा हम होते हैं बड़े राइट अब जब भी कोई इंसान बोलेगा ना कि यार मैंने पता है आपको कितनी तकलीफे जहली है तो कई लोगों क्यात होती है तूने क्या तकलीफ जहली भाई मैंने जो तकलीफ जहली है उसका कोई अंदाज है तुझे पता है आत्माराम्दुभारामगे के बारे में आपने ह core की देखा होगा न हमारे जमाने में हमारे जमाने में हुआ करता था हम मादभी हमारे जमाने तो ऐसे जो लोग होते हैं जो स्रफ अपने self obsession से बाहर ही न निकल पाएं उनके साथ दुनिया में एक इंसान नहीं होता जो काम करना चाहिए और बहुत लोगों में गल्ती मतलब यह आ जाती है अपने आपी थोड़ा बहुत पैसा भी कमा ले ना तो आ जाती है अगर 50,000 रुपे पहुंच गए एक लाग रुपे पहुंच गए तो होता क्या है अपने बारे में कुछ बताना चाहता है वो शुरुदा रहे भाई तुमको क्या पता है तुमने बोला कि तुम्हें परिशानी है तुमने बोला तुम्हारे घर में यह दिक्कत है तुम्हें पता है मेरे घर में कितनी दिक्कत थी do not it is not about you or your company I am telling you it is about them listen to them सुनिये उनकी बात वो क्या कहना चाहरा है ध्यान से सुनो वो क्या बोलना चाहरा है जब सुनोगे ना तो सामने वाला अपने आप आपको पसंद करने लग जाएगा उसको एक कान मिल जाएगा एक इनसान मिल जाएगा जिससे वो बात शेर कर सकता है क्योंकि अभी तक उसको कोई इनसान इस दुनिया में मिला ही नहीं बात समझे रहो वो गहुट टाइम से शेर करना चाहता था पर आज तक उसको कोई ऐसा इनसान मिला ही नहीं तो उसकी दोस्ती हो जाएगी फिर आप बोलता ना कि सर मेरा कोई फोन ने उठाता किसले ने उठाता क्योंकि आप अपनी बातों से बाहर ने निकलते तो यह याद रखना मेंके अपनी उनकी बात सुननी है और और आगे बढ़ते हैं अगर आपकी कमपनी देती है तो उस गारेंटी के बारे में थोड़ा सा बड़ा चड़ा के बताओ अगर बाइबैक पॉलिसी आपको अगर पसंद निया आता प्रड़क आप बाइबैक कर सकत कोई भी दिक्कत होती है आप हमारा कस्टमर क है डेडिकेटेट नंबर है आप कॉल करके दिन में पांच बाल करो पांच सौ बार करो आप परिशान करो उनको उनको पूछो ट्रेनिंग कहा से मिलेगी कहा से सीखना है क्या करना है उस सारी चीज़स आपको बताएंगे तो फ इजिली आपके साथ काम करना आगे बढ़ते हैं Need identification Need identification के उपर आता है कि हम कैसे need identify करेंगे अगर आपता customer है अगर आपता prospect है और आप चाहते हो कि सामने वाला इंसान खुल जाये तो आपको क्या करना बढ़ेगा आपको ना सवाल पूछना आना चाहिए अगर आप अपने customer के साथ relationship बनाना चाहते हो ना तो आपको सही सवाल पूछने है अगर सही सवाल पूछ लोगे और सामने वाला खुलने लग गया तो अपने आप आपकी sales वहाँ पे हो जाएगी अब दो तरह की सवाल होते हैं एक होते open ended questions दूसरा होता है closed ended questions closed ended का मतलब क्या है closed ended का मतलब है कि जैसे मैंने किसी से पूछा मान लो example देता हूँ मैं आपको अभी रूखो जैसे मैंने अगर किसी से पूछा कि presentation आपको पसंद आया जो आपको presentation भीजी थी वो आपको पसंद आया सवाल जवाब क्या हो सकता है? हाँ पसंद आया, या फिर ना पसंद नहीं आया, या फिर ठीक ठीक लगा, इसका मतलब क्या ही? यह closed ended question था, इसका हाँ या ना में जवाब हो गया, ठीक है? आप पूछ सकते हो, आप join करना चाहोगे? हाँ ना सोचोंगा इसका जवाब क्या होगा हाँ या ना होगा ठीक है तो ये भी हो गया क्या closed-ended question इसके नाथ और क्या पूछ सकते हैं आपको apply-near से बात करके कैसा लगा आपको मेरे apply-near से बात करके अच्छा लगा क्या, तो वो क्या होगा, हाँ या ना, यही बोलेगा, तो आपको कैसे question पूछना है, आपको open-ended questions पूछना है, ऐसे questions जिसके अंदर वो सामने वाला थोड़ा सा elaborate कर पाए, थोड़ा सा बता पाए, जैसे कि आपकी अभी number one priority क्या है, आपकी अभी number one priority क्या है, ठीक है, इसके बाद आप क्या कर सकते हो, आपकी job के अंदर परेशानिया क्या face कर रहे हो आप अभी, आपकी job के अंदर क्या क्या परेशानिया अभी आप face कर रहे हो, ठीक है, पाँच magical questions मैं आपको पीछे बता चुका हूँ, इसी webinar के अंदर पाँच magical questions बताए दे, उसको यूज कर सकते हो, इसके बाद क्या कर सकते हो, जब वो सामने वाला बोल रहा होगा, हमारा में मुद्धा ही होना अच्छी कि prospect बोलता चला जाए, बोलता चला जाए, अच्छे तरीके से बोले, और बीच-बीच में जब रुके, तो आप कुछ proactive words यूज करो, कुछ ऐसे जबर्दस्त मज़ा आ गया है, अरे वाह, ठीक है, मतलब आप क्या कर रहे हो, जैसी सामने वाला रुक रहा है, आप उसको acknowledge कर रहे हो, आप उसको validate कर रहे हो, रिकगनाईज कर रहे हो, अरे ये decision आपने बहुत जबर्दस्त किया, ये बहुत सही था, फिर आगे क्या हुआ, आगे क्या हुआ, मतलब क्या है, जैसी वो रुक रहा है, आप और बुलवारे हो सामने वाले से, और बुलवारे हो, जितना जादा वो बोलेगा, उतना जादा चांसे से, मैंने बताया ना अभी पीछे आपको, यहाँ पे देखा था ना हमने, ये 80-20 rule, 80% let the customers, 25 से जादा स जैसे आप पूछ सकते हो, आपके पढ़ाई के बाद आपके आगे के क्या प्लाइंस है, पढ़ाई के बाद आपके आगे के क्या प्लाइंस है, क्या पूछा आपने, ठीक है, पढ़ाई के बाद आपके आगे के क्या प्लाइंस है, फिर आप क्या पूछ सकते हो कि कि कितना लेवल फॉलिफाइबा, आपको माँ वीडियो शेर गरूँ हँ, वीडियो के अंदर जो होगी हमारी पिछली जो ट्रिप होई थी, हम जो ट्रिप करते हैं उसके आंदर जबरदस त्रीके से हम विडियो करते हैं, उस ट्रिप का मैं आपको फBook softenज गहूँगा जब हुई अगला ट्रिक होता है और इस तरीके से आप आगे जाते हो अगर कोई वह बात बता रहा है तो उस बात की है जब हुआ तो आपको कैसा उस ताइम पर कैसा फील हुआ ठीक है और क्या पूछ सकते हैं सबसे साब कॉन कमारा है exactly आपकी फैमिली के अंदर अच्छा आपने फील थो किया और विश्टों किया होगा किया मानने थीक है like this you can continue सभू के अंदर से जभाब के अंदर से सवाल निखाल सकते हो कोई सवाल है अपने पूछा उसने जवाब दिया उस जवाब के अंदर से अप कर लिए अब गलत अभ परिशान करती है मेरी नहीं लोगों को लाँ कहा है सकते हो क्या लगता है ठीक है आपको क्लोंत करकें पाव्लमक को सब्सक्राइब कर रहा है अच्छा यह लग्ता है कि आपको प्रब्लम को सौने में लग जाएगा आप कितने इस प्रॉब्लम को सॉलम कर पाओगे ऑजिशन इफिर इस्के यॉल्ग करते हूँ-बड नर्ब दिया उस सवाल से उसकी नीड को identify करा और उसके बाद उसको solution provide कर दिया कैसे नहीं लेगा कैसे नहीं लेगा सामने वाला इंसाम हमने तीन यूनिट कर दिया तीन यूनिट को फटा-फट से मैं complete करूँआ ठीक है basic closing हम कितने already सब्सक्राइब कर चुक है अब आजये basic और एक बार दुबारा से मैं तालिया बजाना चाहता हूं वहाई सारे लोगों के लिए जो हमारे साथ connected है more than 6000 पीपल currently live with us so closing कैसे करोगे closing करते टाइम पर आपको कास्टमर को भगवान बना लेगा केस्टमर को क्या बना लेना है भगवान बना लेना है वह एक कस्टमर के अंदर आपको induce करनी है कि वाई तू ही है मेरा सरवे सरवा तेरे से उपर कुछ नहीं ठीक है मैं टूटली अंडरस्टांड कर सकता हूं मैं तेरे लिए अपनी कंपनी से लड़ सकता हूं मैं तेरे लिए कहीं भी खड़ा रहने वाला हूं जैसे एक्जाम्पल देत सब्सक्राइब करते हैं तो फिर यह सब सबस्क्राइब करने वाले इंसांब को गया वह कस्टमर आपकी बात सुनेगा आप वहां बोल सकते हो कि भाई मैं अपने upline से बात करके तुम्हारे लिए specially session arrange करवाँगा मैं अपने mentor से जो हमारे senior है उनसे बात करके वो वैसे time नहीं देते हैं इतना पर मैं तुम्हारे लिए अलग से time आँगा और उनकी call arrange करवाँगा और personally तुम्हें guide करेंगे ठीक है? तो that is the best part मतलब you first वाली strategy को use करो इसके बाद दूसरी strategy अगर आपको close करना है deal को आप क्या की use करो सामने वाले को जो भी आप करवाना चाहते हो अगर आप किसी से पत्थर तोडवाना चाहते हो अगर आप कहते हो कि भाई तू पत्थर तोड़ के क्यों तोड़ो मैं अगर आपको खुदा ना खासता भगवान ना करेगा भी ऐसा हो पर मैं आपको बोलू कि भाई इस दिवार के पीछे ना तुमारी family फसी हुई है एक कमरा है उस कमरे के अंदर तुमारी family फसी हुई है आपको थोड़ा ना मिले चैनी ना मिले आप सर मारा मार के दिवार तोड़ दोगे पर आप तोड़ दोगे मतलब क्या है कि अगर आपने अपने prospect को किसी भी काम को करने के पीछे का कारण बता दिया तो prospect बड़े अराम से close होगा बड़े अराम से close क्योंकि मेरे को पता है दस लोग तो ऐसे होंगे जो बीच रास्ते में दम तोड़ देंगे अपना लेकिन मेरे को तो मेरा गोल बहुत प्यारा है भाई ठीक है कोई महात्मा नहीं इसमें मेरा भी फायदा है पर मैं 25 लोगों को इस बहती गंगा में हाथ धोने का मुपा दे जाएगी आपको स्ट्राटिजी बताएंगे किस तरीके से आप एक लाख रुपे महिना काम आ सकते हैं यह जो मैं बोल रहा हूं ना एक लाख रुपे दस लाख रुपे यह सिरफ एक लाख की जगे 25 जार हो सकता है पर मैंने यह बोला कि आपको मैं जॉइन करने के लिए न रिजन तो इन्सान के पास जाने की जूरत नी पड़ेगी पीछे जातर लोग कि घरों में जेओ लोगों को बताओ हमारे डिखाओ वह सम्मय करना पड़ेगा से हम यंग्स्टर्स हैं ठीक है और हमारे को हिजब पहले पैसा बाद में चाहिए हमारा USP यह है कि हम magnetic strategies पे काम करते हैं अगर मुझे यह बताओ कि अगर मैं आपको ऐसी strategies दे दूँ जहां पे हर हफते आपके पास कम से कम 20 से 25 लोग आएं और आपको बोले कि आपके साथ काम करना चाहते हैं तो आपके लिए कैसा रहेगा बहुत बढ़िया रहेगा बस डन यही रीजन है आपको हमारे साथ काम करना चाहिए फिर उसके बाद यही स्ट्राड़िजी हमारी 23rd strategy कि भाईया तुम फ्री हो तुम्हें जो डिसीजन लेना है तुम लो मैं तुम्हें सिर्फ यह बिजनस के बारे में बताने वाला हूँ बंदा डिसीजन मेरा है मेरा मन करेगा तो मैं लूँगा और नहीं मन करेगा तो मैं नहीं लूँगा अगर यह एक लाइन आपने बोलती सामने वाले के दिमाग में यह बाद होज गई वो क्या करेगा वो तुरन ओपन माइंड होके आपकी बात सुनना शुरू कर देगा त चेंज इजिली जॉइन करेगा वापके साथ काम ठीक है सुनेगा समझेगा तो कर भी लेगा इसके बाद आपको क्या लगता है यह बहुत अच्छी स्ट्राटीजी बड़ी प्यारी स्ट्राटीजी है अगर आपको सामने वाले के दिमाग के अंदर गुसके उसके दिमाग क operation करना है ना मनलब उसके दिमाग में क्या चल रहा है वह बात अगर आपको जान नहीं है तो आपको सामने वाले से सी पूछना है कि आप इस business के बारे में क्या सोछ थे है अपने बुझनस बता दिया ठीक है मैं literally बता रहा हूं मैंने बहुत लोगों के साथ किया यह बहुत सारे uncle लोगों को जो मैंने जॉइन करा है तो जो मेरी age से 10-10-20-20 साल बड़े थे उनको मैंने जॉइन करा था उनके घर में बैठके तो मैंने यही चीज सर आपने कभी किया है क्या वैसे आपने पीछे आपका पताना लोगों को बताना ये वो अंकल मैं बिल्कुल समझ सकता हूं जनən? आपको बतारा ही यही जन कि मुझे भी पहले यह बिसनस बिल्कुल समझ ने आ strengthen पशंद भी ने आरे कि यहान्ग्सक्र यह चीज़ होती है इस पहले पैसा पाद में हमें पसंदी नहीं है पीछ गईके हमें किसिक के पीछigration बताया है तो हमने इसी के उपर काम किया कि हमने इतनी strategies निकाल दी कि किसी भी इंसान तक आपको जाने की जुरत नहीं पड़ेगी अंकल अगर मैं आपको यह सिखा दूँ बता दू exactly कि कैसे आप ऐसी strategies पे काम कर सकते हो कि लोग आपके पीछे आएंगे आपसे बोलेंगे कि भाई बता दे तूँ करता क्या है तो कैसा रहे वाई अंकल बोले तब तो ठीक है बेका तब तो ठीक है मतलब वही चीज नहीं पसंदा है कि लोगों के घरों में जाओ यह अगर ऐसा हो जाए पैसा आजा तब तो ठीक है ना ले भाई सामने वाले से पूछो कि भाई तुमारा अपना क्या ओपीनियन है what do you think about this business आप क्या समझ को इस business के बारे जैसे आप यह उससे पूछोगे ना सामने वाले कि जो भी doubts है जो भी objections है जो भी उसके आप खोल लोगे और जैसे आप खोल लोगे तो उसका पिलाज कर पाओगे अगर आप पूछोगे नहीं तो वह बताएगा भी नहीं नहीं बताएगा वहीं पर गेम खतम तो आप उससे पूछो आपको यह बत समझाई होगी अब अगले strategy पर आते हैं 25 बहुत मजा आरहा आप लोगों को मुझे बता है अगर मजा आ रहा है तो तो आप लोग से मत्ते आयँ हु आपको याद शुरूबात मेंación मैंने बोला ता कि जो भी इंसान मिरे चालिंज को लेगा चालेंज मैं देने वाला है गैर को गांड ने इस challenge के अंदर participate किया चालेंज के अंदर participate करने के लिए आपको description box के अंदर telegram channel मिलेगा telegram channel का link मिलेगा उसको join कर ले ना उसी telegram channel के अंदर challenge देने वाला हूं उस challenge के अंदर कुछ lucky winners जो होंगे पर lucky winner आपको 5000 रुपीज का cash prize दिया जाएगा जिसका announcement 22 दरीक को हमारे instagram handle के उपर होगा आशुत उस्परतियस के instagram handle पे वहाँ पे connected रहे हों telegram channel पे connected रहे हैं ठीक है आपसे कुछ करवाने वालों आपको इतनी चीज़े सिखाई है ना आज तो आपको पता लगेगा कि मुझे पता लगेगा कि क्या आप उस challenge में perform कर पाऊगे कि नहीं कर पाऊगे तो ठीके रहना अपने जब मैंने career की शुरुवात करें गिंवाब मैं guitar की Bizimy कॉचिंग करता करवाता था मैं guitar की कौचिंग देता था गिटार सिकाता था बच्चे ऋ यहिए उसके अंदर मैं उसको क्या बजाना सजखा देता था गलाबी यहां पन तो रही मैंने बच्छे परस ये दो तीन चीज़े ना उसको पकड़के मैंने सिखा दी ठीक है मैंने उसको हैपी बर्डे की ट्यून शिखा दी कि हैपी बर्डे कैसे बजाते हैं उसको मजा आ जाता तो कि अड़े भाईया मैंने तो गिटार बजाना सीख लिया free में थोड़ा सिखा दिया उसके वाइस सीधा तीन महिने की फीज ले ली क्योंकि लोगों को ऐसा होता है कि अगर free में इतना मिल गया तो अगर मैं इसको pay कर दूँगा तो कितना मिलेगा तो हमारी दिक्कत क्या है हम free की चीजों पे कभी कामी नहीं करते हमें free में क्या देना चाहिए अपने लोगों को हम कामी नहीं करते ठीक है मैं आपको एक बहुत बड़ा principle बता रहा हूँ free की चीजों पे इतनी महनत करो मतलब जितना आप paid पे महनत करते होगा कोई चीज पे करके कोई आता होगा you'll change the game I'm telling you 25 strategies हो चुकी है हमारी 26 भी strategy पे आता है personality of prospect को पकड़ो आपका prospect जो है वो किस तरह के emotions को carry करता है क्या वो party lover है ठीक है आपकी prospect का का personality क्या वो party lover है क्या वो helping nature का इंसान है क्या वो money minded इंसान है क्या वो analytical इंसान है मतलब वो बहुत ज़्यादा research करने पर believe रखता है जिस तरह का उसका thought process है क्या वो गुस्सा जल्दी होता है क्या वो बहुत ज़्यादा उदास रहता है क्या वो बहुत excited बंदा है कैसा emotion है उसका जैसा उसका emotion है उसी तरह की बात करने है ठीक है अगर वो help करना पसंद करता है लोगों की help करना चाहता है और उसको हम यह बोले कि भाई हम महिने का 2,00,00 रुपे कमाएंगे महिना उसको हजमी नहीं होगी बात उसको यह बोलो कि भाई हम मिलके ऐसा काम करेंगे न कि हम बहुत सरे लोगों की मदद करने वाले ताकि वो financially independent हो पाएं हम ऐसी help करने वाले हैं कि ताकि लोग naturally अपनी बिमारियों से overcome कर पाएं हम help करने वाले help कर जैसी help बोलोगे तो उसका बटन दबेगा जो उसकी personality है उस का बटन दबाओ अगर कोई बंदा पार्टी लगवर है उसको मजे करने उसको मौज मारना उसको बोलो कि भाई हम help करेंगे कि लोग पैसा कमा पाएं वह लेगा चल समझे रहो जो वह चाहता है कि भाई तेरा भाई अरे हम पार्टी करेंगे तो वह भाग के आएगा तुम्हारी पास भाग के आएगा तुम्हारे पीछे जो पैसा कमाना चाहता है उसको तुम बोलो डेटा में फसादो कि हमारी कम्प्रीन ने इस महीने इतना तरनोवर किया है बाई तुझे पता है हमारे प्रोड़क्ट यहां से इतने पेटेंट हैं यह अनलीटिक्स में और यह ओँ साद हो पैसा कमाने आया था वह भाग जाएगा वह भाग जाएगा और अगर तुम कहां मैनुफटर होती है ठीक है अगर डीटील साथा हूँ ठीक है किसने को बनाया है डीटेल साथा है बट आप उसको पैसे में कुछ लोग होते हैं डीटेल में बताओ अराम से समझाओ तो हर तरह के इंसान के साथ डील करना आना चाहिए आपको आपको पॉस्टनालिटी को समझना पड़ेगा और समझोगे कैसे जब आप सवाल पूछोगे पीछे मैंने आपको सवाल पूछना बता दिया आगे मैंने य बहुत सारे तरीके उसने इस्टूरी डालता ही आप बीच बीच में बीच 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 में उसको एप्रीशेट कर सकते हो एफ बीच पे पे फेस्बुक पे अगर आप फ्रेंड बना लेते तो आपको नूटिफिकिशन आ जागा जब भी उसका बर्दे होगा जैसे उसका ब आपको पता ही नहीं लगेगा बताया था ना 10 prospects a day keeps poverty away अगर इतने सारे prospects है जिसमें से 10 बंद्र हो रहा है 90 लोग नहीं हो रहे लेकिन अगर आप follow-up के अंदर हो और जो 10 लोग convert हुए उससे जो आपको income आई उस income की story अगर आपने WhatsApp पे लगाई तो 90 लोग जो नहीं कर रहे थे उसमें से भी 10-15 लोग उठके आजाएंगे भया जी हमें आपके साथ काम करना है इससे जाना क्या ची यही तो funnel है यही तो funnel है आप खोल के रख दिया सब कुछ तुम्हारे सामने में करो जितना कमा ना कमाओ इसके आगे ask him a good time to meet next or to talk next follow-up का मतलब यह होता है कि सामने वाले आपको अगली मीटिंग का appointment ना मिल जाए तब तक आप मीटिंग को खतम ही ना होने जब तक आपको अगली बार call करने का time ना बोल दे सामने वाले से लोग अगली बार कब connect करें कब बात करें ठीक है और अगर वो ना बता पाए वेग answers दे तो आप क्या बोल सकते हो अगली अगर आप सिलब बोलते कि सर कब मिलू आँ देखता हूं बताता हूं मैं आप क्या बोलो मंडे मिलू एडिव ए टूजड़े मिलू अच्छ है मिलू यह शाम को मिलू किस टाइम जाथ है रहा हूं कितने बजह सर्थ आपको है नोस्ञत नहीं यह घर अभी बताओ कब बात करूं ठीक है जी तो 29 तरीका आपको समझ आ गया होता अब तीसमा हमारा जो strategy है finally हम 38th strategy पे पहुन चुके हैं आपको closing के time पे शरम नहीं करना closing जब तक नहीं होगी तब तक जो है आपका lead generation आपकी महनत आपकी पढ़ाई आपका ये webinar तीन घंटे अटेंड करना सब कुछ बरवाद है अगर आप close नहीं करने अशेम्ड मतलब शरम वाली feeling नहीं आनीच ये close करने में बहुत सरे लोगों के सबसे बड़ी गलती ही होती है बताते जाएंगे समझाते जाएंगे presentation देते जाएंगे जितने सवाल पुछेगा सब clear करेंगे objection handle करेंगे पोपूछेंगे नहीं कभी कि start करें कितना simple start करें simple start करें पूछो ना जैसे ही उसके सारे objections clear हो गए आप उसे पूछो आपके कुछ और objections है हम start करें सीधा अमेजिंग ना अब आप शुरू करते हैं चलिए ठीक है सीधा पूछना है पूछना है यह simple line है बोलना है आपको ठीक है आपने सामने वाले के सारे objections clear है आप पूछना है कि आपके और भी कुछ objections है या आप सीधा start करें मैं तो सीधा सीधा ऐसे बोलता था जैसे लोगों ने वीडियो देखी वीडियो देखने के बाद सर अगर उसका कोई objection होगा तो बुलेगा सर मुझे आपसे एक बार बात करने मुझे कुछ questions है ठीक है ठीक बिल्कुल question करते हैं और बिल्कुल आपके साथ call पर connect करते हैं जैसे फ्री होता हूं आपको call करता हूं ठीक है उसके बाद सीधा call पर उसके objection को clear किया और को plan to follow up आपको 31st यह बहुत important है आपको ना plan बनाना पड़ेगा follow up का कि जैसे कोई lead है न तो day 1 पर मैं इसको call करूंगा day 4 पर मैं इसको message करूंगा whatsapp के उपर day 6 को मैं इसको broadcast करूंगा day 8 को मैं इसको story दिखाूंगा अपनी ठीक है पूरा plan होना चाहिए आपके पास कि मैं अपनी story में यह चीज़े दिखाूंगा day 8 पे फिर 9 पर यह चीज़े दिखाूंगा 10 पर यह चीज़े दिखाूंगा फि अगर यह plan है you'll play the game आगे बढ़ते हैं some relevant content आपको भीजना है सामने वाले इंसान को जिस फील्ड से वह है मानलो वह बायो टेक्नलोजी के फील्ड से मानलो वह स्टूडेट के फील्ड से ठीक है तो आप एक नॉर्मली जैसे अगनीपत अभी लॉंच हुआ है जो भारत सरका नहीं करना है आप इंसान हो आप से चलती है आप इस कि वीच में बहुत बार डाल decir चलो मां बता दो फिर से बता दो हूं हमारे एक वेबिनार होने वाला है गाइस तीन जुलाई को वेबिनार हम अभी सबसे लास्ट हमारा आ चुका है अभी यह ठीक है अभी हमने क्या क्या डिसकस किया सबसे पहले हमने लीड जनरेशन डिसकस किया फिर हमने प्रेजेंटेशन डिसकस किया फिर हमने बेसिक ले Paposho 33rd स्ट्राटेजी यह कि 99 % जो दुनिया में लोग ठैंटेंटिसवी स्ट्राटेजी है कि 99% जो लोग फोते हैं इस दुनिया में वह सिरफ्र रियाक्ट करते हैं वह कभी भीरी विल मतलव कशॉब पर ऐसे देखा होगा ना कि यार की सेल आई कोई सेल है ठीक है फ्लैश सेल हुई और अचानक हजारों की तादाद में लोग गए और लोगों ने वहाँ पर चेजिंग शड़ो कर दी लोगों यह नहीं नहीं सोचा कि हमारे पास कितना अंकाउंट में पैसा है क्या है कुछ नह मैं अपने गडṇशर होके एंसान और मैंने जो आक्षन लियार उस पर अपने अगर मैं ऐसा करूँ कि मैंने आपको रोड पे देखा पैसे नहीं दिये मैंने गुस्य से देखा आपको और देखते ही मैंने आपको एक चाठा मारा सोचके देखो मतलब भवान ना करेगा भी ऐसका मैं करता ही नहीं पहुत अच्छा आदिमी हो शरीफ दिल का ठीक है लेकिन एक human being जो है वो react करता है अब लोग बोलता है सब्सक्राइब मेरे साथ जॉइन नहीं करते हैं मैं बताता हूँ लोग जॉइन नहीं करते ऐसा उनका free will नहीं है आप कुछ ऐसा बोल देते हो या ऐसा कोई कर देते हो आपका verbal, visual, vocal में कुछ ऐसा दिख जाता है सामने वाले इ इंसाम केसी और के साथ काम कर लेगा पर आपके साथ काम नहीं कर गारा, 99% cases में यही होता है तो मतलब क्या है सामने वाले का control है वह आके ही हातों में, अगर आप अपने बात करने का तरीखा सुधार लो, अगर आप अपने अक्शन सुधार लो तो सामने वाले के reactions का मतलब कहते हैं न दे के छीन लेने में मज़ा है जब आप दे के कोई चीज दे के सामने वाले से छीन लोगे तो सामने वाले को वह ऐसा होता है कि अब तो यह चाहिए और फिर अगर आपने उसके रेट को और गिरा दिया एक्जामपल देता हूं आप गाड़ी के शोरूम में गाड़ी वाला आपको दिखाएगा भाई आपका बजटा मार शेलाग रूबे के आसपास या दस लाग रूबे के आसपास दसलाग का ए बजटा मार आपको पहले महंगी गाड़ी आं दिखाई जिसमें कम स्पैसिदे के तर इसे दुन model बिलकुल नए आया और ये बिलकुल 9 लाख रुपे के अंदर है आप ऐसे हो जाओगे ओ नाइस इसको कौन सा एफेक्ट बोलते हैं इसको बोलते हैं डेकोई एफेक्ट अस्यमेट्रिक डॉमिनेंस एफेक्ट या फिर अट्राक्शन एफेक्ट यह फिर यह तीनों को बताओ कि आप इसमें भी ले सकते हैं जैसे आपने बहले बोला कि टीस हजार में आपको ख्रोज करना 30,000 रुपे लगाने फिर आपने बहुत सारे लोग प्रॉपर्टी ले यूज करते हैं पहले आपको गंदे फ्लाट दिखाएंगे मैंगे बताएंगे फिर उसके आपको दो तिन फ्लाट दिखाने के बाद बताएंगे ये वाला फ्लाट देखे ये वाला नया है 15,000 के अंदर और बहुत जबरदस दिखाएगा आपको उसको बेचना वही वाला फ्लाट था पर पहले आपके दिमाग को उसने खेला कि समझ गए आपको समझ आ गया होगा यह क्या है तो आपको ना इस हिसाब से अपना choices manage करवाने है scarcity देनी है सामने वाले को यह बहुत effective है 35 strategy है हमारी 35th कि scarcity feel कराओ अपने business की अपने opportunity की अगर आप इज़त नहीं करोगे तो सामने वाला कैसे इज़त करेगा urgency create करो अपने इनकी personal mentorship मिलने वाली है पर इनकी personal mentorship इसी डेट तक होगी डेडलाइन आडगर दो तीस तारीक तक ही आप आप कर सकते हो अगर तीस तारीक तक आपका यह वाला कोर्स आपने पर चेस कर लिया यह चीज के अंदर आप इंटर कर गए तो आप इनकी personal mentorship के अंदर आ जाओगे और मैं बता रहा हुँ आई मज़े की बाद बता रहा हुँ personal mentorship अगर आपको मिल गई ना इनकी my secret सच में बता रहा हुँ यह बंदा जो बंदा है ना एक बार मिल गई ना अगले तीन महीने में तुम अपने आपको पहचान ही नहीं पाऊगे कि तुम कौन है बाई ऐसे वालब voice modulation बता हो इतनी असानी से नहीं वज़ती है देती निए पच्छिस लोग ही है entry करने वाले बिग बिग बिलियन क्या होता है वह Amazon के अंदर या Flipkart के अंदर बिग बिलियन होता है एक week होता है ठीक है बोलता है कि भाई दस हजार फोन आने वाले हमारे रेड़्र जाते हैं जटके में फोन आते हैं इस टाइम पे स्ल्ड़ समझ रह bien स्मझत तो यह बहुत जबरदस तरीक है प्रेशन से ट्नीक होती है एक भाई यह सरफ अंदर के लिए ठीक है तो these are the strategies which you can use while selling आगे बढ़ते हैं 36th strategy है हमारी magnify the value and the quality that you are about to provide value या फिर quality अपने product के अंदर इतनी deep knowledge रखो इतनी deep knowledge रखो कि जब आप product के बारे में बताओ ना सामने वाला बंदा गोले वाई कोई भी रेटों मैं करने के लिए तयार हूं मैं करूँ मैं तरे साथ काम इतनी deep knowledge रखो जैसे एक्जांपल देता हूं ले लदाग गया था तो याद होगा जो लोग मैं हमारे साथ गये थे तो हम एक छोटी सी निए ःषाटी शॉप के अंदर गये थे ले लदाग का एक छोटा सा मार्गिट है उसके अंदर शॉप के अंदर गये थे उस पिश्मीर के से किस महाल में बनते हैं जैसे मानलो हनी के बारे में बताने लग जाए कि स्टेन की पहाड़ियों में तीन हजार मेडिसिनल प्लांट्स लगते हैं वहाँ पे भाई हवाई जहाज नहीं जाती पॉल्यूशन फ्री जोन है ठीक है लोग वहाँ पे हवाई जहाज भी नहीं उड़ती मतलब गाड़ियां भी बैटरी ऑपरेटेड है धुआ तो ही नहीं ठीक है जब कॉलिटी डिस्क लाएंगे भाई तुझे मैं बिजनस का आटोमेशन बता दूँगा एक बार ऑन कर दे बैठा रहे लेटा रहे तेरे पास पैसा आएगा वो चीज़े मैं बताने वाला हूँ अब एक चीज प्यार से पूछ लो एक हिडन चीज पूछ लो पूरे दिन सोचता रहेगा उसके बारे में हिडन चीज पूछ हो उससे कि भाई तुझे नहीं करना है मत कर तुझे करना है कर बटा आज जब घर जाएगा ना या जब भी तू अकेला बैठा रहेगा तो एक बार अपने आपसे ये सवाल पूछना ज़रूर कि अगर मैं ये नहीं करता तुने खुद बोला क कि मुझे अगले चार महिने के अंदर एकला करो महिना कमाना तूने बोला है मैंने बोला तो एक बर घर जाना और अराम से सोचना कि तेरे पास अगला कौन सा दूसरा अप्शन जिससे तूँ अगले च्छे महिना छोड़ एक साल में भी एकला करो पूछना ज़रूर और नहीं है यार कोई तरीका भाई कर ले ना चीए मुझे कर ले ना चीए यू गॉट अगे बढ़ते हैं जी 37th strategy हमारी बंदे की जो भी प्रॉब्लम है उस प्रॉब्लम को पकड़िए दो सल्यूशन बताइए उसे कि दो तरह से हम उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं और ती तीन अलग अलग बंदे दिखा दीजिए जिनकी यह सेम प्रॉब्लम सॉल्व हुई है तीन लोगों की स्टोरीज बता दीजिए आपका काम बन जाएगा जो उसकी प्रॉब्लम है मानलो उसकी प्रॉब्लम है उसको पैसा कमाना उसको घरवालों को सपोर्ट करना है आप दो 38 तरीका क्या है हमारा 38 प्रिंसिपल है strategy है feel felt pound बहुत बड़ी strategy है यह जब भी कोई इंसान किसी बात को शेर करता है न आपके साथ बहुत patience के साथ आपको सामने वाले की बात सुननी है patience के साथ बात सुनने के बाद आपको बोलना है कि actually सच बता रहा हूं यह जो आप बोल रहा हूं मैं exactly इसको feel कर सकता हूं आपने बोला कि पैसे नहीं मैं exactly feel कर सकता हूं भाई मैं भी जब मैंने शुरू किया था I was not having money but फिर मुझे feel हुआ फिर मैंने feel किया कि यार यही तो problem है यही तो reason है जिसकी वज़े से मुझे काम करना चाहिए अगर आम्मानी का बेटा होता तो मुझे काम ही क्यों करना था इसने यह कॉल सेंटर के अंदर जॉब करते थे इनके बाद इतना भी पैसा नहीं था कि अपने घर पे मतलब महिने भर का राशन एक साथ लेके जा पाएं और इन्होंने जो स्टोरी स्टोरी फी पैल पांड यू विल चेंज दा गें आगे बढ़ते हैं एक पॉइंट कहीं गायब किया है कोई बात नहीं लास्ट पॉइंट में आपको बता रहा हूं ब्रेक डाउन दा माउंटेन जो एक बहुत बड़ा सा माउंटेन है ना सामने वाले के लिए पहाड की भाई मेर को 20,000 प्रड़क लेना पड़ेगा मुझे 50,000 प्रड़क लेना पड़ेगा आप उसको छोटे-छोटे टुकडों में माट दो चोटे-छोटे-चोटे आपको 126 रुपे 140 रुपे आपको पर डे का बड़ेगा यह तो इससे सस्ता तो लंच आता है जैसे इस दिमाग में सामने वाले के गया उनने बुला हाँ भई आईफोन लेलो एक लाख रुपे की चीज लेली 20,000 की सालरी थी समझे तो आपको भी सामने वाले को इस तरीके से बताना है कि आप क्रेडिट कार्ड यूज कर सकते हो आपको 50 दिन का टाइम मिलता है अगर आप सीरियस हो इस बिसनस को लेके आप प्रॉडक्ट या सर्विस हो और सर्विस या प्रॉडक्ट तभी बिकेगी जब वो किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करे और प्रॉब्लम होन पर उस प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर सकते हैं तो यू अब एक बात का बस याद रखना गाई बहुत सारी चीज़ा हमने सीख ली एक बात का याद रखें कि लॉफ आवरेज हमेशा काम करेगा अब बहुत लोगों को अप्रोच करोगे पर फिर भी ऐसा होगा कि दस में स लोग जो आपर मना करेंगे करेंगे क्यूंकि अल्टीमेटली अगर एक बच्चा बैक पकड़ के क्रिकेट खेलना शूरू करता है तो एक बाल फेक होसकता है ना आपको improve कर रहा है getting my point day by day क्या कर रहा है आपने आपको improve कर रहा है ठीक है तो law of average हमेशा रहेगा आपको वो नहीं होना मतलब कोई इंसान अगर आपके साथ नहीं काम करना चाह रहा है तो चिपकना नहीं है बहुत बड़ी दुनिया बहुत सारे लोग है आड चलाना सीख लो कैसे आप participate कर सकते हो ठीक है अब आपको अपना average चेक करना है कि कितने लोगों से मैं बात करता हूं और कितने लोगों को मैं close कर पाता हूं अपना average कुछ चेक करो और उसको improve करने पर ध्यान दो अपने weak points को पकड़ो कि कहां पे मेरी leakage कहां पे है मैं lead generation कर लेता हूं मेरे बं point को पकड़ो write down करो और work on it start working on it practice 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 you will play the game I'm telling you all right